मानव का शरीर एक शांदार मंदर कहने वाले कहते हैं कि अगर आपका शरीर स्वस्थ है तो आप स्वस्थ है और फिर जब आप स्वस्थ रहते हैं तो आपका काम सही होता है और अगर आपका शरीर खराब है तो फिर आपका कोई भी काम सही नहीं होता देखें ये खास निपो वैग्यानिकों की माने तो विटमिन B12 पानी में घुलने वाला एक ऐसा पोशक तत्व है ये आपकी नसों, red blood cells और DNA के लिए बहुत आवश्यक्त इसकी कमी से कई सारी दिक्कते होने लगती है अगर आपने इस विटमिन से भरपूर चीजों को डायेट में शामिल नहीं किया तो शरीर को अंदर से कमजोर होने से कोई नहीं बचा सकता तो आज हम इसी विटमिन की बात करेंगे जो आपके शरीर के लिए जरूरी है जे, विटमिन B12 की कमी कैसे होती है जब शरीर में इस पोशक तत्व का इस्तमाल ढंक से नहीं हो पाता तो इसका लेवल कम होने लगता है जिसे विटमिन B12 deficiency कहा जाता है इस बीमारी का खत्रा कुछ लोगों को जादा होता है खाने से विटमिन B12 निकालने के लिए शरीर को दो चीजों की जरूरत होती है जिसमें पेट में बनने वाले हाइड्रोकलोरिक एसेड और इंट्रेंसिंग फैक्टर नाम का प्रूटीन होता है जिन लोगों में इन दोनु चीजों में से कुछ भी कम होता है उनमें ये विटमिन कम होने लगता है कुछ शोदों में देखा गया है कि तीन तरह की चीजें खाने से एट्रोफिक या क्रोनिक गैस्टराइटिस होती है जोकि हाइड्रोख्लोरिक एसेड और इंट्रिंसिक फैक्टर कम हो जाता है इसलिए इन कामों से दूर रहे डॉक्तरों के माने तो अगर आप शराब, तीखी मिर्च और मीठे फूट को कम खाते हैं तो आपका शरीर ठीक रहेगा एलकोहल का सेवन एक स्टडी के माने तो विटमिन B12 की कमी शरीर के लिए काफी घातक हो सकती क्योंकि इससे निम्ले लिखित बीमारी पैदा हो सकती अब हम बताते हैं कि अगर ये बीमारी आपको हो जाती है तो इसके लक्षन क्या होंगे और आपके शरीर में क्या होने वाला भूख ना लगना वेट लॉस जी मचलना डाइरिया जीब में सूजन हाथ पैर सुन्ध होना नजर धुन्दली पढ़ना उदास परिशान रहना चिड़चिड़ापन ठकावट कमजोरी विटमिन B12 कमी के सबसे बड़े कारण में असंतुलित डाइट है जिसमें इसे देने वाले फूद्स ना हो इस वज़े से शरीर को पर्याप्त पोशन नहीं मिल पाता और उसे तकलीफ होने लगती इस कमी को दूर करने के लिए इनसान को क्या-क्या खाना चाहिए आप देख सकते हैं इसे आप समझ सकते हैं कि कैसे आपको विटमिन को लेकर क्या करना और अगर आप साथानी बरतते हैं तो आपके शरीर में इसकी कमी नहीं होगी और हाँ ये डॉक्टरों की सलाह पर हम आप से बता रहे हैं जब किस से बहतर और भी इलाज है अगर आपको इस तरह के लक्षन दिखाई दे रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह ले और इलाज शुरू करें करता प्रवप्ण पार करें झाल झाल झाल